दोस्तों आज किस वीडियो में जानेंगे कि मोगरा को पत्यों से कैसे प्रुफागेट कर सकते हैं मोगरा को वैसे हम मुख्य रूप से दो तरीकों से प्रुफागेट करते हैं पहला कटिंग से दूसरा एर लेरिंग से जिसमें सबसे ज़्यादा cutting में थड़ी उपयोग में लिया जाता है जिसमें समय भी सबसे कम लगता है लेकिन कि आपको पता है मोगरा को पत्यों से भी प्रुपागेट किया जा सकता है हलाकि इसमें समय को ज़्यादा लगता है बारिस का मोसम मोगरा को पत्यों से प्रोपागेट करने के लिए सबसे सुटेबल रहता है इस मोसम में मोश्चर और हिमिडिटी बनी रहती है जिससे रूड्स फोर्मेशन जल्दी होता है मोगरा को पत्यों से प्रोपागेट करने के लिए आपको medium type की पत्ती लेनी है जो ना तो एकदम से new growth वाली हो और नहीं बहुत पुरानी इन दोनों की बीच वाले medium पत्तियों में energy ज्यादा होती है ऐसी पत्तियों में roots और suits दोनों निकल कर आएंगे जबकि ज्यादा पुरानी पत्तियां grow करने पर भी उसमें roots तो 100% आही जाएंगी लेकिन हो सकता है कि उसमें suits ना निकले क्योंकि उस पत्ति की life काफी spent हो चुकी होती है इसलिए मोगरा को पत्तियों से propagate करने के लिए medium type की पत्तियां आपको लेनी है मिट्टी आपको ऐसी बनानी है जिसमें rate की मातरा पर्याप्त हो जैसे कि मैंने बना रखा है मिट्टी पूरी दर से अच्छी drainage वाली भुरबुरी होनी चाहिए और मिट्टी में fungus वगरे ना लगे इसके लिए उसमें fungicide aid करना बिल्कुल भी ना भूले फंगी साड यहां बिल्कुल कमपल सरी रहेगी जिसमें आप trichoderma या साफ वगरे ले सकते हैं इसके अलावा ग्रो करने के लिए जो कुछ भी आप लेते हैं वो कम गहराई वाली होनी चाहिए जैसे कि अभी आप देख रहे हैं जिसमें drainage hole भी बना होना चाहिए ऐसे टब वगरे में ग्रो करने पर मिटी के लिए पतली होनी की वज़े से excess water तूरण drain out हो जाता है इसमें सिर्फ जर्वत भर ही हलकी मोश्चर रह पाती है जिसमें फंगस वगरे नहीं लगता है और पतियां easily grow कर पाती है टब में मिटी फिल कर लेने के बाद मोगरा की पतियों को मिटी में हलकी हलकी दबा देंगे पतियों का लगभग 10-12% हिस्सा ही हमें मिटी में दबाना है पतियां grow करने के लिए जो मिटी आप बनाएंगे उसमें आपको सिर्फ तीन चीजें ही यूज करनी है मिटी, रेद और फंगिसाइड उसमें कोई भी खाद वगरे बिल्कुल भी एड नहीं करना है नहीं तो पतियां गल जाएंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से ही हमें grow करना है पतियां लगाकर वाटरिंग करके इसे सेमी सेड में रख देना है अगर बारिस अच्छी हो रही हो धूप नहीं निकल रही है तो आप इसे खूली जगह पर रख सकते हैं नहीं तो इसे सेमी सेड वाली जगह पर ही grow करें दोस्तों यह पहला अपडेट मैं आपको 34 दिनों का दिखाने जा रहा हूँ मुझे 100% रिजल्ट मिले इसके लिए मैंने इसे कच्छी जमिन में रख दिया था जिससे इसे ठंडक मिलती रहे और चुके नीचे कच्छी जमिन में स्नेल्स वगरे भी होते हैं इस वज़े से आप इसमें देख सकते हैं काफी सारी पत्यों को स्नेल्स वगरे ने खा लिया है अब देल न करते हुए मैं इन सारी पत्यों को मिटी से बाहर निकाल लेता हूँ फिर इसका रूर्स अपडेट आपको दिखाता हूँ दोस्तों यहां आप देख सकते हैं काफी सारी पत्यों में रूटिंग हो चुकी है जबकि बागी पत्यों में रूट फोर्मेशन हो रही है रिजल्ट जो है वो काफी सक्सेशफुल रहा इस तरह से आप भी मोगरा को पत्यों से ग्रो कर सकते हैं मोगरा के जितनी पत्यां उतने पोधे आप मुफ में तयार कर सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि इसमें सूर्स आने में कितना टाइम लगता है तो इसमें कोई fix time नहीं है Roots आने के एक महीने बाद भी सूर्स आ सकते हैं तो कभी दो से तीन महीने भी लग सकते हैं इससे पहले भी मैंने आपके साथ मोगरा को पत्यों से grow करने की वीडियो शेयर की है जिसमें मैंने आपके साथ Roots के साथ साथ सूर्ट तक की अपड़ेट भी शेयर की है उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स पर वच्छिंग